Hello students, welcome back to my channel. नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है Andy Classes में। आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ PGT history female post code 79 by twenty का जो एग्ज़ाम हुआ था 28 जून 2021 को, उसका फुल एग्ज़ाम एनालिसिस करेंगे। आस्क्ड क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके का एग्ज़ाम रहा। 28 जून 2021 को हुआ PGT History female का जो है एग्ज़ाम पेपर। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। सबसे पहले जनरल सेक्शन के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जनरल सेक्शन में जो है पूछा गया था पहला question, is Singapore is a part of Asian country. तो एशियन जो कंट्री है वो कौन सी कंट्री है? वो है association of South East Asian Nations. तो एशियन की फुल फॉर्म जो है association of South East Asian Nations. Brunei, Burma, Cambodia, Timor Leste, Indonesia, Laos, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam. ये सभी कंट्रीज जो है association of South East Asian Nations है, एशियन की फुल फॉर्म। तो आपको जो है इसमें से बताना था कि क्या एशियन का पार्ट है, तो सिंगापुर जो है एशियन का पार्ट है। क्रिकेट से एक क्वेश्चन आया था कि श्रीलंका का एक प्लेयर है, उसका नाम बताना था जिसको बैन कर दिया गया है और कितने टाइम तक बैन कर दिया गया है। तो उस खिलाड़ी का नाम है नुवन ज़ोयसा। तो जो रॉयटर कंपनी है जो न्यूज़ देती है ऑथेंटिक, वो उसके अनुसार former Sri Lankan pace bowler, pace bowler था, तेज बॉलर था नुवन ज़ोयसा, जिसको कि बैन कर दिया गया है क्रिकेट से छः साल के लिए। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने एंटी करप्शन ट्रिब्यूनल जो थी उसने इसको गिल्टी फाइंड किया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, रेप पनिशमेंट कौन से आर्टिकल में है? धारा तीन सौ छिहत्तर आईपीसी का जो है बलात्कार दंड आईपीसी थर्टी सेवेंटी सिक्स जो है उसके तहत रेप का पनिशमेंट दिया जाता है। Next question, Portugal Grand Prix के ऊपर एक क्वेश्चन आया था। एग्जैक्टली क्या क्वेश्चन था वो नहीं पता है, लेकिन जो क्वेश्चन आया था वो ग्रैंड प्रिक्स के बारे में आया था। तो पोर्तुगीज ग्रैंड प्रिक्स जो है एक मोटर स्पोर्ट्स इवेंट है जो कि पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में एक इवेंट स्पोर्ट्स कार इवेंट के रूप में ऑर्गेनाइज किया गया था। तो सिर्फ क्रिकेट से रिलेटेड क्वेश्चन ही नहीं आ रहे हैं, जैसे कि हमने पहले पेपर में देखा था सोशियोलॉजी के, उसमें जो है क्रिकेट से रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, लेकिन इसमें जो है क्रिकेट के अलावा दूसरे स्पोर्ट्स के बारे में भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप लोगों को चाहिए कि क्रिकेट के साथ साथ दूसरे जितने भी, चाहे विम्बलडन हो चाहे वो बैडमिंटन हो, कोई भी अगर स्पोर्ट्स है जो कि खेला जाता है वर्ल्ड में, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए।
दादा साहब फाल्के अवार्ड के बारे में एक क्वेश्चन पूछा गया था, दादा साहब फाल्के अवार्ड कौन सी बेस्ट मूवी को दिया गया? तो दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री मंत्रालय, मतलब जो मंत्रालय है वो केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय देता है। वैसे मैं आपको बता दूं 2019 का जो दादा साहब फाल्के अवार्ड था वो रजनीकांत को मिला था। तो अवार्ड्स जैसा कि हमने पिछले सोशियोलॉजी के एग्जाम में देखा था, अगर आपने वो वीडियो, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, ऑप्शंस दिए गए थे और पूछा गया था कि कौन सा राइटर जो है मार्क्सिस्ट फॉलोवर है। तो जो राइटर्स हैं वो क्या-क्या पद्धति फॉलो करते हैं उससे रिलेटेड पहले जो हमने वीडियो देखी थी सोशियोलॉजी एग्जाम में, उसमें क्या था, बुक्स के ऑथर्स के बारे में पूछा गया था कि किसने कौन सी बुक लिखी, लेकिन इसमें वो कौन सी पद्धति फॉलो करते हैं वो भी पूछा जा रहा है। तो आप जो है इस पर भी ध्यान दीजिएगा जब आप तैयारी कर रहे हो। केल कनाल के ऊपर एक क्वेश्चन आया हुआ था, कनेक्ट जो केल कनाल है वो कनेक्ट करती है नॉर्थ सी और बाल्टिक सी को। तो ये जो है कौन सी देश में, क्वेश्चन आया था कि कौन से देश में है, तो ये जर्मनी में है। तो इंटरनेशनल जीके पे भी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, इंटरनेशनल जीके पे भी ध्यान देने की ज़रूरत है। पहले सोशियोलॉजी के एग्जाम में भी पूछे गए थे और हिस्ट्री के एग्जाम में भी इंटरनेशनल जीके पूछा जा रहा है। एक क्रिकेट प्लेयर की ऑटोबायोग्राफी पूछी गई थी, तो क्रिकेट के रिगार्डिंग इसमें कम क्वेश्चन थे और सोशियोलॉजी के एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चंस थे। तो ध्यान दीजिए, स्पोर्ट्स अवार्ड्स से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। प्रेसिडेंट पर महाभियोग किस कंट्री से लिया गया है? जो प्रेसिडेंट के ऊपर महाभियोग चलाया जाता है वो किस कंट्री से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में इस प्रक्रिया को संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। महाभियोग वो प्रक्रिया है जिसके इस्तेमाल से राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजों को हटाने का काम किया जाता है, वो महाभियोग है। और वो कहाँ से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका से। तो आर्टिकल्स पहले जो हमने वीडियो देखी उसमें भी सोशियोलॉजी एग्जाम में भी आर्टिकल्स, महाभियोग, इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आ रहे थे, तो इसमें भी पूछे जा रहे हैं, तो आपको इस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। कराची अधिवेशन में कांग्रेस का प्रेसिडेंट कौन था? तो ये क्वेश्चन पूछा गया। तो कराची जो अधिवेशन हुआ था वो उनतीस मार्च 1931 को हुआ था। वल्लभ भाई पटेल इसके अध्यक्ष थे। बजट से एक क्वेश्चन पूछा गया था कि बजट जो था उसमें कौन सी मिनिस्ट्री को सबसे ज़्यादा जो है पैसा अलॉट हुआ है? तो सबसे ज़्यादा पैसा जो है road transport and highways ministry को अलॉट किया गया था। आर्टिकल 371 से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, उसमें पूछा गया था कि जो है किस राज्य को विशेष राज्य का दर्जा दर्जा दिया गया, तो वो राज्य जो है असम है। Which country is responsible for increase in world's armaments by 50% keeping in mind the year? इस क्वेश्चन का आंसर मैं ढूंढ रहा था, तो अगर आप लोगों को पहले मिल जाता तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा, नहीं तो मैं इसको सर्च कर रहा हूँ, मैं भी कमेंट बॉक्स में इसको आपको लिख के बताऊँगा।
तो मैथ्स एंड रीजनिंग की बात करते हैं तो मैथ्स सबसे पहले रीजनिंग की बात कर रहे हैं तो रीजनिंग जो हमने सोशियोलॉजी के एग्जाम में देखा था लगभग वही पैटर्न था, जो अलग है वो मैं इसमें आपको बता देता हूँ। जो अलग था वो था वेन डायग्राम का टाइप का क्वेश्चन आया हुआ था, जिसमें था कि which best describe relationship between students intelligent and naughty. जो आप क्वेश्चन देख सकते हैं, आपको पता होगा वेन डायग्राम के क्वेश्चन किस तरीके से रहते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। जो कॉमन चीज़ है वो मैं इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, वो मैं पहले सोशियोलॉजी के एग्जाम की जो रिव्यू दिया था उसमें मैं बता चुका हूँ, ठीक है। तो अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था कि दो क्वेश्चन ऐसे पूछे गए थे कि all chairs are tables, all tables are furniture, now find which is the correct statement. तो ये इस तरीके के क्वेश्चन दो पूछे गए थे। मैथ्स की अगर हम बात करें तो मैथ्स में जो है टाइम एंड वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, Y is three times more efficient than X, if X can do a work in thirty days how long both will take to complete the task. काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है और इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे। मेंसुरेशन से क्वेश्चन आए थे, क्यूबॉइड, स्फेयर, स्क्वायर, सिलेंडर, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस थे, तो आपको इन पे ध्यान देने की ज़रूरत है और जो है सोशियोलॉजी के एग्जाम में भी इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं। सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे, प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये एक छोटा सा रिव्यू था, ब्रॉड रिव्यू हम आपके सामने फिर से लेके आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिए, शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बने रहिए मेरे साथ, ऐसे ही वीडियो आती रहेंगी। Thanks for watching.